बदायूं की बाबा कॉलोनी में मंगलवार 19 मार्च को शाम दो सगे भाइयों की उस तरह से गला रेत कर हत्या कर दी गई। मृतकों की उम्र 14 और 6 साल थी। वारदात से गुस्साई भीड़ ने जमकर हंगामा किया। बाइक और दुकान में तोड़फोड़ की। मंडी समिति पुलिस ने तीन घंटे बाद रात को एक्शन लेते हुए एक आरोपी साजिद को एनकाउंटर में ढेर कर दिया, जबकि दूसरा आरोपी फरार है। दोनों आरोपी भी सगे भाई है। हालांकि अभी तक वारदात की वजह सामने नहीं आई है। आरोपियों की पड़ोस में ही सैलून की दुकान है। बच्चों की मां संगीता ने बताया, साजिद और जावेद बाइक से मेरे घर आए थे। जावेद बाइक लेकर बाहर खड़ा था। साजिद घर के अंदर आया, कहा कि भाभी मेरी पत्नी की डिलीवरी होनी है, वहां अस्पताल में भर्ती है, मुझे पाँच हजार रुपये दे दीजिए। मैंने साजिद को पैसे दे दिए। इसके बाद मैंने उससे कहा कि चाय पी लो। मैं चाय बनाने चली गई। साजिद ने मुझसे कहा कि मुझे घबराहट हो रही है, मैं थोड़ा छत पर टहल लेता हूँ। छत पर जाकर साजिद ने मेरे दोनों बच्चों की हत्या कर दी। हत्या का कारण क्या है मुझे नहीं पता। मेरा उन लोगों से कोई विवाद नहीं है। रोजमर्रा की खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए। मैं हूं अल्फिया और आप देख रहे हैं Tatkal News Live.